First Byte की खबरें लगातार देखने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं। इस खबर के प्रायोजक है जैना ज्वेलर्स, आबूलेन, मेरठ।
वर्दी की गरिमा को तार तार करने वाले यूपी पुलिस के दरोगा अरुण कुमार के खिलाफ पुलिस कप्तान के आदेश पर रिपोर्ट दर्ज कर दी गई है। दरोगा पर एक महिला ने आरोप लगाया है कि वह पिछले काफी लंबे अरसे से पिस्टल अथवा घर में चरस रखकर सभी परिजनों को अंदर डाल देने की धमकी देते हुए उसके साथ रेप कर रहा है। अब उसकी नज़र उसकी बेटी पर भी है तो महिला पुलिस कप्तान के दरबार में जा पहुंची। इस महिला ने इसी दरोगा संग डांस करते वीडियो वायरल होने पर एक अखबारनवीस समेत कुछ लोगों के खिलाफ मेरठ के bharampuri थाने इलाके में काफ़ी समय पहले एक रिपोर्ट दर्ज कराई थी। दरोगा के खिलाफ अब जांच रिपोर्ट आने के बाद कार्रवाई होगी। मेरठ के सरस्वती लोक निवासी इस महिला ने गुरुवार को पुलिस कप्तान से मुलाकात की थी। महिला ने लिखित में हस्तिनापुर थाने की भद्रकाली चौकी इंचार्ज अरुण कुमार पर संगीन आरोप लगाए थे। पहले सुनिए क्या कहा है पीड़ित महिला ने।
एक दरोगा है, वो 3-4 सालों से मेरा उत्पीड़न कर रहा है, ज़बरदस्ती मेरे साथ सब कुछ करता है और कभी मेरी बेटी को मारने की धमकी देता है, कभी मेरे पति को मारने की धमकी देता है। घर में आकर के पति के भी कई बार बंदूक रख दी, जहाँ नौकरी करते वहाँ भी चला जाता है, वहाँ ज़बरदस्ती करता है कि मेरे साथ चलेगी। हर जगह से मुझे नौकरी से निकाल दिया जाता है उसकी वजह से, क्योंकि वहाँ जाकर वो हंगामा करता है और बीच बीच में उठाकर मुझे ले जाता है। अगर नहीं जाती तो वहीं पे सबके सामने मार पिटाई करता है, काटता है यहाँ तक कि, और फ़ोन छीन के फेंक देता है, फ़ोन नहीं उठाती तो घर में आ जाएगा। अरुण कुमार, अरुण दिवाकर, ये हस्तिनापुर भद्रकाली चौकी। अगर तू नहीं करेगी तो तेरी बेटियों के साथ करूँगा। मेरी बड़ी बेटी 11 साल की है, उसके साथ करने के लिए बोलता है और मेरे पति को भी मारने की धमकी देता है। गन रख रख के मेरे घर में आके होटलों में ले जाकर जगह जगह ले जाता है, यहाँ तक कि अपनी चौकियों तक में भी ले जाकर।
शुक्रवार को मेरठ के पुलिस कप्तान prabhakarchaudhary ने मीडिया को यह जानकारी दी।
ये कल एक सूचना प्राप्त हुई थी जिसमें एक महिला ने एक पुलिसकर्मी जो कि सब इंस्पेक्टर हैं, अरुण कुमार नाम है, उनके खिलाफ बताया कि उन्होंने उनके साथ रेप किया है और उसका एक तहरीर सौंपा था। उसमें तत्काल प्रभाव से FIR पंजीकृत करने के लिए आदेशित कर दिया गया हस्तिनापुर थाने में। और इसमें प्रकरण ये है कि पहले भी उस महिला ने एक और FIR कुछ मीडिया कर्मियों के खिलाफ अटेम्प्ट टू रेप और 354 का लिखाया था, जिसमें ये कंटेंट था कि संबंधित दरोगा जी जो हैं वो उनके भाई हैं, FIR में भी उल्लेख किया था। और कल की तहरीर में उन्होंने बताया कि जो है इनके साथ रेप हुआ है वहाँ पे। मुकदमा पंजीकृत कर लिया गया है, जो भी साक्ष्य आएंगे निष्पक्षता के आधार पर उस पर आगे की कार्रवाई की जाएगी।
इस खबर में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए Firstbyte.tv। नमस्कार।